Hindi Club में फिर से आपका एक बार स्वागत है। ये वीडियो विशेष रूप से बिहार शिक्षक बहाली से संबंधित है। बिहार शिक्षक बहाली से संबंधित हमने कुछ न्यूज़पेपर के कटिंग लिए हैं जो आज का है, यानी इक्कीस सितंबर 2021 का। सबसे पहले इसका हेडिंग देख लेते हैं। पहला न्यूज़पेपर कटिंग जो है वो है आपका दैनिक जागरण का। इसका हेडिंग है ग्यारह हजार शिक्षकों की नियुक्ति के लिए जल्द होगी काउंसलिंग। दूसरा हिंदुस्तान न्यूज़पेपर का कटिंग है और ये समस्तीपुर संस्करण है। इसका हेडिंग है बहत्तर रिक्ति पर पाँच सौ बहत्तर आवेदन पड़े। तीसरा है जांच को 600 शिक्षकों का सर्टिफिकेट हुआ अपलोड। ये भी समस्तीपुर संस्करण का है और हिंदुस्तान न्यूज़पेपर है। चलिए विस्तारपूर्वक न्यूज को देखते हैं कि क्या कुछ लिखा गया। सबसे पहले हम लेते हैं ग्यारह हजार शिक्षकों की नियुक्ति के लिए जल्द होगी काउंसलिंग। ये पटना का संस्करण दैनिक जागरण न्यूज़पेपर का है। निर्वाचन आयोग से शिक्षा विभाग ने मांगी अनुमति। पटना पटना उच्च न्यायालय के आदेश के आलोक में प्रदेश में चौरानवे हजार प्रारंभिक शिक्षकों की चल रही नियुक्ति प्रक्रिया पर चुनाव आचार संहिता का असर नहीं पड़ेगा। शिक्षा विभाग ने 1200 से ज्यादा नियोजन इकाइयों में ग्यारह हजार दो सौ चौंतीस पदों पर शिक्षकों की नियुक्ति संबंधी काउंसलिंग प्रक्रिया शुरू कराने के लिए राज्य निर्वाचन आयोग से अनुमति मांगी है। यहाँ पे एक चीज और क्लियर कर देते हैं, कल के न्यूज़पेपर में भी था, जो आपका प्रभात खबर न्यूज़पेपर था उसमें भी ये लिखा हुआ था कि अभी तक पता चल रहा था कि सभी जो बचे हुए रिक्त पद है जहां पे हुआ है वहां पे भी होगा, लेकिन इस न्यूज़ के अनुसार ग्यारह हजार दो सौ चौंतीस पदों पर ही होगा, यानी 1204 जो नियोजन इकाई बचे हुए हैं जहां पे काउंसलिंग हुआ ही नहीं है, किसी वजह से रद्द हो गया या मेरिट वजह मेरिट लिस्ट फाइनल नहीं आया जिसके वजह से वहां काउंसलिंग नहीं हुआ, उन्हीं पदों पे ही केवल हो रहा है। तो मतलब इस न्यूज के अनुसार काउंसलिंग प्रक्रिया शुरू कराने के लिए राज्य निर्वाचन आयोग से अनुमति मांगी है। उम्मीद की जा रही है कि एक दो दिनों में आयोग से अनुमति मिल जाएगी, यानी अभी तक नहीं मिला, एक दो दिनों में मिल जाएगा। इसके बाद संबंधित नियोजन इकाई इकाइयों के तैयार मेधा सूची के आधार पर संबंधित अभ्यर्थियों की काउंसलिंग जल्द शुरू कराई जाएगी। जैसे ही अनुमति मिल जाएगा इसके लिए आपको इंतजार करना पड़ेगा, उसके बाद ही काउंसलिंग शुरू कराई जाएगी। और इस वीडियो में बने रहिएगा, इसके बाद हम सर्टिफिकेट के बारे में भी चर्चा करेंगे, जो सर्टिफिकेट के बारे में कि सर्टिफिकेट अपलोड हुआ है, नहीं अपलोड हुआ है, क्या कुछ हुआ है, कब तक नियुक्ति पत्र मिल सकता है, इसके बारे में भी चर्चा करेंगे। शिक्षा विभाग से मिली जानकारी के मुताबिक प्राथमिक शिक्षा निदेशक अमरिंदर कुमार सिंह ने शिक्षक अभ्यर्थियों की काउंसलिंग कराने के लिए अनुमति हेतु राज्य निर्वाचन आयोग को प्रस्ताव भेजा है। छठे चरण के शिक्षक नियोजन में दूसरे चरण की बची हुई काउंसलिंग कराने के लिए राज्य के निर्वाचन आयोग की अनुमति जरूरी है, क्योंकि पंचायत चुनाव के चलते आचार संहिता लगा है। इससे पहले शिक्षा विभाग ने पंचायती राज विभाग से इस संबंध में मार्गदर्शन मांगा था। पंचायती राज विभाग का आकलन है कि अब तक परामर्शदात्री समिति पहले की तरह सक्रिय है, इसलिए काउंसलिंग कराने में कोई समस्या नहीं है। यहाँ बता दें कि ग्यारह हजार वो पद है जहां विभिन्न वजहों से काउंसलिंग नहीं कराई गई थी। तो देखिए ग्यारह हजार जो पद है उसी पे ही ये कराने की बात कहा जा रहा है। तो एक चीज क्लियर हो जाइए कि अभी तक अनुमति नहीं मिला है, जैसे ही अनुमति मिलता है उसके बाद ये काउंसलिंग प्रक्रिया ये क्या हो जाएगा, मतलब स्टार्ट हो जाएगा। इसके लिए डेट भी आपको बताया जाएगा। इसके साथ ही आपको बताते चले कि जो ये काउंसलिंग होने जा रहा है कितने पदों के लिए होगा, तो ये ग्यारह हजार दो सौ चौंतीस पदों के लिए होगा, यानी किसी वजह से वहां पे रद्द हो गया था, यानी वहां काउंसलिंग नहीं हुआ था, वहीं पे ही काउंसलिंग होगा। इसके बाद चलते हैं दूसरे न्यूज़ पे। दूसरा न्यूज़ के बारे में ये छठे चरण से है, माध्यमिक और उच्च माध्यमिक में से संबंधित, इसके बारे में थोड़ी देर में अपडेट लेते हैं। इससे पहले हम चर्चा कर लेते हैं कि अपलोड सर्टिफिकेट हुआ है या नहीं हुआ है, क्योंकि इससे पहले जब भी चर्चा होता था कि ये, ये बाहर निकल के आता था कि सर्टिफिकेट जांच होना शुरू हो गया है, अपलोड हो चुका है। इसके साथ ही ये भी चल, चर्चा चल रहा था कि 90% हो गया है, 64% हो गया है। लेकिन ये आज के न्यूज़पेपर का कटिंग है, हिंदुस्तान न्यूज़पेपर का संस-, समस्तीपुर संस्करण में आप जाएंगे तो मिल जाएगा आज का, यानी 21 सितंबर 2021 का। देखिए इसका हेडिंग क्या बनाया गया है, इसे जूम करते हैं ताकि अच्छे से आप पढ़ सके। जांच को 600 शिक्षकों का सर्टिफिकेट हुआ अपलोड। हेडिंग से समझिए कि जांच के लिए अभी अपलोड हो रहा है, यानी जिले से अभी अपलोड हो रहा है, अपलोड करके वो शिक्षा विभाग में जाएगा तब वो जांच होगा। अब आगे देखिए क्या लिखा गया इसमें। जिले में वर्ष 19-20 में हुए प्रारंभिक शिक्षक नियोजन के काउंसलिंग के बाद चयनित अठारह शिक्षक अभ्यर्थियों में से अठारह ये चयनित हुए हैं, में से अब तक 600 शिक्षकों का मूल प्रमाण पत्र जांच के लिए विभागीय विशेष पोर्टल पर अपलोड किया गया है। अब ध्यान से समझिए, किसी एक जिले का हमने लिया है, उस एक जिले के न्यूज़ पेपर में ये न्यूज आता है कि अठारह टोटल है, जिसमें से 600 शिक्षक जो शिक्षक हैं बन रहे हैं, उनके प्रमाण पत्र अभी जांच के लिए विभागीय विशेष पोर्टल पे अपलोड किया गया है, यानी अभी अपलोड हो रहा है। 600 यानी क्षेत्रिका अठारह, यानी एक भाग किया गया है, अभी दो भाग अभी बचे हुए हैं अपलोड करने के लिए, आधा भी अभी नहीं हुआ कि आप लोग सोच रहे हैं कि हाँ इसी मंथ में सेट हमको नियुक्ति पत्र मिल जाए, ये हो जाए वो हो जाए, वो अभी नहीं होने वाला है, क्योंकि जांच के बाद ही आपको नियुक्ति पत्र मिलेगा, ये क्लियर विभाग के तरफ से कहा गया है। तो एक चीज हमेशा याद रखिए कि आपको अभी इंतजार करना है, काउंसलिंग के लिए भी अभी इंतजार करना है। काउंसलिंग के लिए तो जैसे ही आपको मतलब उधर से अनुमति मिलेगा, डेट निकाला जाएगा, काउंसलिंग स्टार्ट हो सकता है, लेकिन सर्टिफिकेट के लिए अभी लंबा इंतजार करना पड़ेगा आपको। आपके सामने है अभी भी एक हज़ार से अधिक प्रमाण पत्र अपलोड होना बाकी है। रोज 20 से 25 शिक्षकों का मूल आवेदन पत्र अपलोड किया जा रहा है। अब देखिए, रोज ये 20 से 25 हो रहा है। आप ऐसे ही ये कीजिए, ऐसे ही देखिए कि ये कब का हुआ है, मतलब अगस्त में हुआ, जुलाई में हुआ, उस समय का काउंसलिंग किया हुआ अभी तक अपलोड नहीं हुआ, इतना दिन हो गया। तो इसी तरीके से आगे आपका डेट बढ़ेगा अपलोड करने में। जांच में तो अलग टाइम लगेगा, उसमें कम से कम एक दो मंथ निश्चित रूप से लगेंगे। तो समझिए कि ये सितंबर चल रहा, अक्टूबर तक ये अपलोड करते हैं तो नवंबर दिसंबर निश्चित रूप से आपका बीत जाएगा। चलिए आगे देखते हैं। आवेदन पत्र अपलोड किया जा रहा है। चयनित शिक्षकों के प्रमाण पत्रों की सत्यता की जांच के लिए विभाग के निर्देश पर डीओ कार्यालय के स्तर से सभी के प्रमाण पत्र अपलोड किए जा रहे हैं। विभागीय सूत्र ने बताया कि सभी चयनित शिक्षकों के प्रमाण पत्रों की जांच पूरी कर लेने के बाद ही चयनित शिक्षक वार जांच रिपोर्ट डीओ कार्यालय को विभाग से प्राप्त होनी है। इस जांच रिपोर्ट के आधार पर चयनित शिक्षक अभ्यर्थियों को नियुक्ति पत्र दिया जाएगा। यानी इतना सारा प्रोसेस होने के बाद आपको नियुक्ति पत्र मिलेगा। ये नहीं कह रहे कि ये प्रोसेस गलत है, जांच नहीं होने, जांच होना चाहिए, तभी तो पता चलेगा कौन फर्जी है, और उन्हें जेल भी जाना चाहिए। फर्जी हैं तो आपको जेल भी जाना चाहिए, क्योंकि आप तो गलती कर रहे हैं। जो बढ़िया अभ्यर्थी हैं, जो इसके लिए एलिजिबल है, जो शिक्षक बनने के योग्य हैं, उनके जगह पे आपका हो रहा है। तो ये तो जरूरी है, ये प्रोसेस जरूरी है, लेकिन जो ये लेट लतीफी हो रहा है ना, जो देरी हो रहा है ना, ये नहीं होना चाहिए। ये जितना दिन मतलब बीतेगा ना, उतना ही अभ्यर्थी निराश होंगे। आज के डेट में देखेंगे सब निराश हैं, कैसे चलेगा। मान लीजिए किसी का आप सर्टिफिकेट, कोई डॉक्यूमेंट्स आप ले लीजिए, किसी जॉब में था, उसका घर का खर्चा चल रहा था, वो तो अभी बंद हो चुका है, कैसे चल रहा होगा। चलिए आगे देखते हैं इसमें क्या कुछ लिखा गया है। इस जांच रिपोर्ट के आधार पर चयनित शिक्षक अभ्यर्थियों को नियुक्ति पत्र दिया जाएगा। बता बता दें कि अब तक नियुक्ति पत्र नहीं मिलने से चयनित शिक्षकों में बेचैनी है। उनका मानना है कि चयन के बाद उन्हें नियुक्ति पत्र देने में विभाग देरी कर रहा है, जबकि विभाग के अधिकारी अधिकारी विभागीय निर्देश के प्रति प्रतिबद्ध बता रहे हैं। अब यहाँ पे यह भी बताते चले कि बहुत जगह जांच भी हो रहा है, कुछ अभ्यर्थी का चयन हो गया है, उनका मतलब एक तरह से रद्द हो जा रहा है कि वो और भी उदास हो जा रहा है कि थोड़ा सा दिक्कत उन लोगों को ज़्यादा है कि पता नहीं मेरा हो पाएगा कि नहीं हो पाएगा, मेरा आ, मतलब मेरा जो हुआ था उस पर कोई प्रॉब्लम है या नहीं है, मतलब नियोजन इकाई पे कोई प्रॉब्लम है कि नहीं है, वहाँ पे कोई आवेदन उसके खिलाफ में डाला है कि नहीं डाला है। तो इस तरीके से अभ्यर्थी डरे हुए भी हैं कि शिक्षक बन पाएंगे कि नहीं बन पाएंगे। देखिए सबसे जरूरी है ना कि ये जो प्रोसेस था ना, ये सेंट्रलाइज तरीके से किया गया होता, ऑनलाइन तरीके से किया गया था, किया गया होता, उस समय मांग भी किया गया था, तो इतना दिक्कत नहीं होता, इतने अभ्यर्थी परेशान नहीं होते।
चलिए, जो होना था वो हो चुका है। अब देखिए आगे क्या कुछ होता है। तो दो प्रश्नों के उत्तर हम अभी बता देते हैं कि एक दो दिनों में अभी अनुमति मिलेगा, उसके बाद ही आपको काउंसलिंग का शेड्यूल मिलेगा जो तीसरे चरण का है, और उसका जो पद होगा वो ग्यारह हजार समथिंग होगा, यानी बारह सौ चार नियोजन इकाइयों पे ही केवल हो रहा है। जहां पे सीट बच गए हैं वहां का नहीं हो रहा है। दूसरा न्यूज, आपको नियुक्ति पत्र कब मिलेगा? अभी तक तो अपलोड ही नहीं हुए हैं सर्टिफिकेट, वो भी आधे भी अपलोड अभी नहीं हुए हैं, तो आपको नियुक्ति पत्र कहां से मिल जाएगा? और नियुक्ति पत्र तभी मिलेगा जब सारे डॉक्यूमेंट्स यहां से अपलोड होंगे। अपलोड होने के बाद शिक्षा विभाग उसका जांच कराएगा, प्रत्येक सर्टिफिकेट का जांच कराएगा, उसके बाद ही आपको नियुक्ति पत्र मिलेगा, इससे पहले आपको नहीं मिल सकता है। तो इसके लिए आपको लंबा भी इंतजार करना पड़ सकता है। अब चलते हैं, एक और न्यूज है छठे चरण से संबंधित, जो बार बार पूछा जा रहा था और कहा जा रहा था कि आवेदन कहीं पड़ा है कि नहीं पड़ा है। ये भी हिंदुस्तान न्यूज़पेपर का है और समस्तीपुर संस्करण है। छठे चरण के शिक्षक नियोजन के लिए नगर परिषद ने आवेदन लेना बंद किया। सत्रह तक डेट था और आवेदन लेना इन्होंने बंद किया। बहत्तर रिक्ति पर पांच सौ बहत्तर आवेदन पड़े। निश्चित रूप से आवेदन लिया जा रहा था, पता नहीं क्यों कह रहे थे अभ्यर्थी का आवेदन नहीं लिया जा रहा, लेकिन आपके सामने है पांच सौ छियालीस आवेदन पड़े हैं। माध्यमिक में 26 आवेदन लिए गए। 17 सितंबर तक अभ्यर्थियों का, अभ्यर्थियों से आवेदन पत्र लिए जाने थे। 18 अगस्त से नियोजन इकाई नियोजन के लिए आवेदन लिए जा रहे हैं। अब यहाँ पे देख लीजिए कितने रिक्ति वगैरह थे। तो माध्यमिक विषयवार उपलब्ध कुल रिक्ति, हिंदी में तीन था, अंग्रेजी में दो था, संस्कृत में तीन, उर्दू में तीन, गणित में तीन, विज्ञान में पाँच, सामाजिक विज्ञान में सात, शारीरिक शिक्षा में छः, संगीत में छः, ललित कला में छः, नृत्य कला में छः, मैथिली और फारसी में रिक्ति शून्य है। और माध्यमिक में कोटिवार उपलब्ध सीट यू आर बारह, you R F, U R F सात, बी सी में छः, बी सी एफ में दो, ई बी सी में सात, ई बी सी एफ में चार, एस सी में चार, एस सी एफ में दो, एस टी में तीन, S T F R F में शून्य, ई डब्ल्यू एस में तीन तथा ई डब्ल्यू एस में शून्य, ई डब्ल्यू एस एफ में शून्य सीट था। तो ये सारी न्यूज़ अगर आप पढ़ना चाहें तो स्क्रीनशॉट लेके पढ़ सकते हैं। फिलहाल इसमें यही बताना था कि छठे चरण का जो माध्यमिक उच्च माध्यमिक का चल रहा था, यानी एस्टेट का जो चल रहा था nine to tenth, eleven to twelfth का, वो आपका प्रोसेस में था, आवेदन लिया गया था। समस्तीपुर न्यूज़पेपर में आज के न्यूज़पेपर में दिया गया है, आज यानी 21 सितंबर 2021 में, और ये पाँच सौ बहत्तर आवेदन भी पड़े हैं और स्क्रीनशॉट लेके आप पढ़ना चाहें तो पढ़ सकते हैं। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ। तब तक देखते रहें, बने रहें Hindi Club पे। धन्यवाद, बाय बाय।
सब्सक्राइब कीजिए Hindi Club को, दबाइए इस बेल आइकॉन को ताकि हमारा वीडियो आपको मिले सबसे पहले। शेयर करें अपने दोस्तों के साथ ताकि वो भी इसका लाभ उठा सके। ये सब बिल्कुल फ्री है।